नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel AD smart classes में। कल तक की क्लास में हम लोगों ने देखा था प्रत्यय देखे थे हम लोगों ने। प्रत्यय आशा करते हैं आप लोगों ने पढ़े होंगे, पीडीएफ्स देखी होंगी और उसके एग्जाम्पल्स देखे होंगे, क्योंकि कलेक्ट करके हम लोग लाए थे बेटा, देखना ज़रूर, क्योंकि प्रत्यय एक ऐसा टॉपिक है, प्रत्यय हो गए, उपसर्ग हो गए, क्वेश्चन आ जाएगा और सिंपल से होते हैं, तो एक बार देख लेना, मज़ा आ जाएगी पढ़ने में, ठीक। हमने करवा दिए एग्जाम्पल्स। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में आप लोगों के लिए लेके आए हैं आप लोगों का चहेता प्रकरण वाक्य भेद। देखो हम लोगों ने वर्ण पढ़ लिए, वर्णों से रिलेटेड चीजें पढ़ ली, शब्द से पढ़ लिया है ना। अब क्या आते हैं, शब्द भेद पढ़ लिए। तीन चीजें हमने स्टार्टिंग में ही बताई थी, जिन बच्चों ने ध्यान दिया हो, वर्ण भेद, शब्द भेद और बेटा वाक्य भेद, है ना। वर्ण भेद में स्टार्टिंग में क्लासेस बताई, शब्द भेद में तुम्हारे पर्यायवाची, पर्यायवाची, विलोम विलोम सब आ जाते हैं, है ना। जो भी शब्द से हैं वो सब आ जाते हैं, ठीक। विलोम शब्द, पर्यायवाची, सार्थक शब्द, निरर्थक शब्द और जितनी भी चीजें थी, वाक्यांश के लिए एक शब्द, है ना, श्रुति भिन्नार्थक शब्द, मतलब ऐसे करके जितनी भी चीजें हैं वो सब शब्दों में आ जाएंगी, शब्द भेद हो गए उनके। इसके बाद हमने इसमें तुम लोगों को वो भी बताए थे, जितने भी शब्द भेद में संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, है ना, अव्यय, उपसर्ग, निपात, ये सब आपके शब्द भेद में आ जाते हैं। शब्द भेद के अलावा फिर हमारा लास्ट टॉपिक आता है वर्ण भेद। हम लोग चल स्टार्टिंग से ही रहे हैं बेटा, किससे चल रहे हैं? स्टार्टिंग से ही, मतलब जैसे हम लोगों ने पढ़ा, वर्ण भेद पढ़ लिए, शब्द भेद पढ़ लिए, अब हम लोग आते हैं अपने तृतीय चरण में है हम लोग, अंतिम चरण में, है ना। तो वर्ण भेद पढ़ लिया, शब्द भेद पढ़ लिया, जिसने जिसने नहीं पढ़ा वो वीडियो देख लेना, ठीक। अब आते हैं हम लोग वाक्य भेद में। तो वाक्य भेद में है क्या? वाक्य का मतलब वाक्य को अर्थ के आधार पर कितने भागों में बांटा गया, क्वेश्चन आते हैं इससे। वाक्य को रचना के आधार पर, रचना का मतलब आकृति बनावट के आधार पर, है ना, तो कितने भागों में बांटा गया वो। तो अभी हम लोग देखते हैं, जैसे कि आप लोग जब देखोगे वाक्य वा, अच्छा देखो बता दिया करो तुम लोग, यहां शब्द भेद लिख दिया था, देखो वाक्य भेद है, ठीक। तो वाक्य भेद बताएंगे। वाक्य भेद में है क्या कि जब हम लोग वाक्य कहते किसे हैं, पहले तो ये समझो वाक्य, इसी को आप इंग्लिश में बोलते हो सेंटेंस।
है ना? सेंटेंस। सेंटेंस क्या होता है या वाक्य क्या होता है? वाक्य वो होते हैं सार्थक शब्दों के समूह को, मतलब ऐसे शब्दों का समूह जो सार्थक हो, अपना कुछ ना कुछ अर्थ दे रहा हो, है ना? जैसे मोहन बाजार जाता है, मोहन बाजार जाना, ये सब क्या है? सार्थक शब्द है। और इन्हीं का जब हमने कंबाइन कर दिया, कलेक्शन कर दिया, कलेक्ट कर दिया, तो सार्थक शब्दों का जो समूह है वो वाक्य कहलाता है। इतनी बात सिंपल सी याद रखनी है, ठीक। सार्थक शब्दों के समूह को वाक्य कहते हैं। वही सार्थक शब्द, सार्थक शब्दों के समूह को वाक्य कहा जाता है, ठीक। कह दिया गया भैया, कह लो, है ना। सार्थक शब्दों के समूह को क्या कह लो? वाक्य कह लो। अब अर्थ के देखो, दो प्रकार से इनका विभाजन करेंगे। एक तो अर्थ के आधार पर, अर्थ के आधार पर, और दूसरा हो जाएगा रचना के आधार पर। करो भैया रचना के आधार पर। रचना के आधार पर तीन भेद हो जाएंगे। एक आपका हो जाएगा सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य, ठीक। इसके बाद अर्थ के आधार पर आपके आठ भेद हो जाएंगे जो आपने पढ़े होंगे, सर विधिवाचक, निषेधवाचक, प्रश्नवाचक, है ना, आज्ञार्थक, ऐसे वाले जितने भी भेद हैं वो सब आपके किसमें आ जाएंगे? अर्थ के आधार पर आ जाएंगे, ठीक। चलो अब हम लोग देखते हैं इसको। हाँ, पीडीएफ से ही लिखवा दें। देखो वाक्य भेद, हाँ देखो वाक्य भेद पढ़ने से पहले ये देख लो, वाक्य के अंग के विषय में देख लो, ठीक। तो वाक्य के बेटा दो अंग होते हैं। वाक्य के क्या होते हैं? दो अंग हैं, ठीक। वाक्य के दो अंग हैं भाई साहब, ऐसे समझ लो। देखो वाक्य को समझने के पहले वाक्य के अंग देख लो, ऐसे लिख लो, ठीक। वाक्य के अंग कौन कौन से हैं? तो देखो वाक्य के अंग में आ जाएगा आपका एक तो उद्देश्य और दूसरा आ गया आपका विधेय। उद्देश्य मतलब समझ गए ना? उद्देश्य का मतलब बेटा होता है कर्ता, जिसके विषय में बात कही जाए या जिसके विषय में बात की जाए, जिससे बात की जाए, मतलब जो बात करे या जिसके विषय की बात की जाए वो सब कर्ता होंगे, है ना। राम, राम को ही क्यों लो, दूसरा कुछ ले लो। आ, महेश प्रतिदिन कैलाश पर्वत में रहते हैं, तो भैया कौन रह रहा है, किसकी बात की जा रही है? महेश की बात की जा रही है, है ना। भगवान शंकर कैलाश में रहते हैं, कैलाशपति, है ना। तो बात किसकी की जा रही है? कैलाशपति की। तो वहां पर वो कर्ता हो गए, तो वो कर्ता कहलाएंगे। तो जो कर्ता होता है, कर्ता ही हमारा क्या होता है? कर्ता ही उद्देश्य है। और इसी को इंग्लिश में आप क्या बोलते हो? सब्जेक्ट, है ना। और इसी आप विधेय को क्या बोलते हो? प्रेडिकेट बोलते हो। सही पढ़ा रहे हैं कि नहीं, है ना। तो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट, सब्जेक्ट क्या हो जाएगा? आपका कर्ता हो जाएगा, कर्ता को हिंदी में उद्देश्य बोल देंगे। इसके बाद विधेय हमारा क्या हो जाएगा? प्रेडिकेट। मतलब बाकी जो बचा कर्ता के अलावा, ठीक, सीता गाना गाती है, तो भैया सीता हो गई सब्जेक्ट, सीता हो गई उद्देश्य, सीता हो गई आपका कर्ता, सब्जेक्ट हो गई, कर्ता हो गई, इसी को आप उद्देश्य बोलोगे, ठीक। अब वो क्या कर रही हैं? सीता, सीता भैया गाना गा रही हैं खुशी में, ये आपका विधेय हो जाएगा। कोई समस्या? तो दो चीजें समझ लो, सब्जेक्ट और विधेय, ठीक। सब्जेक्ट आपका कर्ता, कर्ता मतलब आपका उद्देश्य, और ये आपका विधेय हो जाएगा। दो चीजें हैं। चलो अब हम लोग पीडीएफ देख लेते हैं। ठीक, ये देखो, हमने उद्देश्य के बारे में आप लोगों को बता दिया कि भैया जिसके बारे में कुछ बताया जाता है उसे उद्देश्य कहते हैं, ठीक। कंफ्यूज ना होना, कर्ता कोई मानो उद्देश्य। विधेय देख लो, विधेय में आपका क्या आ जाएगा? वाक्य के जिस भाग में उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है वो सब उद्देश्य कहलाता है, ठीक। जैसे देखो, लंबे लंबे बालों वाली लड़की, तो ये हो गई कर्ता। क्या हो गई ये? लंबे लंबे बालों वाली लड़की।
तो ये लड़की भाई साहब यहाँ तक हो गई करता। लड़की लड़की कैसी है तो लंबे लंबे बालों वाली है है ना? इसके बाद अभी अभी एक बच्चे के साथ दौड़ते हुए उधर गई। तो अब यहाँ पर अभी अभी एक बच्चे के साथ दौड़ते हुए उधर गई, ये विधेय है। तथा लंबे लंबे बालों वाली उद्देश्य का विस्तार है। लड़की आपका उद्देश्य हो गया। तो यहाँ पर लंबे लंबे बालों वाली तो ये लड़की आपका उद्देश्य, ये उद्देश्य का विस्तार, ये आपका विधेय विधेय का विस्तार। ठीक? तो यहाँ पर ये पूरा विधेय में आ जाएगा और ये पूरा किसमें आ जाएगा? उद्देश्य में आ जाएगा। बेटा समस्या है यहाँ तक कोई? समस्या हो तो बता देना, है ना? यहाँ लड़की कर लो, है ना? आगे देखो। हाँ हमें ये बताना था कि भैया वाक्य के आधार, वाक्य के जो भेद हैं, वो अर्थ के आधार पर आठ भेद बताए गए। और बेटा रचना के आधार पर हमने कितने भेद बताए? रचना के आधार पर तीन भेद। कौन कौन से? सरल, संयुक्त और मिश्रित। सरल, संयुक्त, मिश्रित। अर्थ के आधार पर देख लो, सबसे पहला आपका है विधानवाचक। विधानवाचक का मतलब क्या हुआ? जिन वाक्यों में क्रिया के करने या होने की सूचना मिले, वहाँ विधानवाचक होता है। मतलब कोई नकारात्मक चीज़ नहीं। सकारात्मक रहेंगे हमेशा, इन्हें सकारात्मक वाक्य भी तभी कहते हैं क्योंकि इनमें बस क्रिया के होने का पता चल रहा है। ठीक? और कोई भी ना प्रश्न हो रहा है, ना निषेध हो रहा है, ना आज्ञा दी जा रही है, ना इच्छा प्रकट की जा रही है, कुछ भी नहीं है। ठीक? तो बस ये सिंपल से हैं, सरल और जिनमें सकारात्मक वाक्य हैं, इसी वजह से इनको सकारात्मक वाक्य कहा जाता है। जैसे देखो, वर्षा हो रही है, बोले हो रही है तो होने दो, है ना? वर्षा हो रही है, होने दो, राम लिख रहा है, श्याम पढ़ रहा है, मोहन खा रहा है और और फलाने डांस कर रहे हैं, डांस करने दो। तो कहने का मतलब जो भी हुआ, वो सब हमारा क्या हो जाएगा? ये हमारे सिंपल सकारात्मक वाक्य हो जाएँगे। सिंपल ना बोलना, सकारात्मक बोलना। ठीक, सकारात्मक मतलब समझ गए ना? सकारात्मक मतलब क्या हुआ? आपके ऐसे वाक्य जिनमें क्रिया के होने का पता चले बिना किसी अन्य की हस्तक्षेप के, ठीक? चलो भाई, आगे देख लेते हैं हम लोग।
फिर आते हैं निषेधवाचक। जिन वाक्यों में कार्य के ना होने का पता चले, ठीक? जिन वाक्यों से कार्य के ना होने का भाव प्रकट हो, उन्हें निषेधवाचक कह देंगे। भाई जहाँ होने का प्रकट हो रहा था वो सकारात्मक थे, विधानवाचक थे, और दूसरे जहाँ नहीं होने का पता चल रहा वो क्या कहलाएँगे? निषेधवाचक कहला देंगे। जैसे वर्षा नहीं हो रही है, मैंने खाना नहीं खाया तो मत पढ़ो, है ना? इसके बाद तो यहाँ जो भी शब्द हैं, वह नहीं खेलता है, वो नहीं जाता है तो यहाँ पर निषेध है, वहाँ मत जाओ, वहाँ मत खेलो तो क्या हुआ? तो यहाँ पर आ, वो नहीं खेल रहा है, वह नहीं जा रहा है, तो ये सब निषेधवाचक में आ जाएँगे। अच्छा आगे देखो, यहाँ तक समझ में आ गया होगा हमारी समझ से। फिर आते हैं हम लोग आज्ञावाचक। आज्ञावाचक में बेटा होता क्या है, जिन वाक्यों से आज्ञा, प्रार्थना, उपदेश, क्या क्या चीजें? आज्ञा, प्रार्थना, उपदेश, ठीक? आज्ञा हो, प्रार्थना हो, उपदेश हो। जैसे बाजार जाकर फल ले आओ, यहाँ पर क्या किया गया? बाजार जाकर फल ले आओ, आदेश दिया गया ना, बाजार जाकर फल ले आओ। मोहन तुम बैठकर पढ़ो, बड़ों का सम्मान करो, भैया यहाँ उपदेश दिया जा रहा है। क्या उपदेश दिया गया? ये उपदेश तो सभी दे देते हैं, है ना, बड़े चाहे कुछ भी कर दें, है ना। बड़ों का सम्मान करो, यहाँ भैया उपदेश दिया जा रहा है। बाजार जाकर फल ले आओ, यहाँ आज्ञा दी जा रही है, जाओ ऐसा काम कर दो। राम मोहन तुम बैठ कर पढ़ो, यहाँ प्रार्थना करी जा रही है, बेटा पानी एक गिलास पानी ले आओ, है ना, प्रार्थना ही तो हुई, है ना। तो अब ये क्या हुआ, यहाँ सब जो भी ऐसी चीजें बताई जाएं वो सब आज्ञावाचक में आ जाएंगे। किसमें आ जाएंगे? आज्ञावाचक में आ जाएंगे, ठीक। आओ आगे चलें। प्रश्नवाचक बताने की जरूरत नहीं है, जहां प्रश्न किया जाए वहां प्रश्नवाचक हो जाता है, सब लोग पहचान जाओगे, ये ना पहचान पाए तो फिर बेकार है, है ना। जिन वाक्यों में किसी प्रकार का प्रश्न पूछने का ज्ञान होता है, जैसे क्या तुम पढ़ रहे हो, तुम पढ़ क्या रहे हो, तुम क्या पढ़ रहे हो, रमेश कहाँ है, सीता तुम कहाँ से आ रही हो, ये सब हमारा क्या हो जाएगा? प्रश्नवाचक। ये भी दो टाइप के हो जाते हैं, एक जो जिसमें स्टार्टिंग में प्रश्न दिए रहते हैं और एक में जहां पर मध्य में दिए रहते हैं, ठीक। इच्छावाचक देख लो, इच्छावाचक में क्या होता है, जिन वाक्यों से इच्छा, आशीष एवं शुभकामना, हाँ ये वाले देख लो, जहां पर इच्छा, आशीष, शुभकामना आदि का ज्ञान होता है इच्छावाचक, तुम्हारा कल्याण हो, है ना, यशस्वी भव, है ना, तो ये सब क्या हो जाएंगे?
ये सब इच्छावाचक में आ जाएँगे, जहाँ पर आपको आशीष दिया जाए, है ना, सौभाग्यवती भव, है ना, ऐसे लोग बोल देते थे। और तुम्हारा कल्याण हो, शुभमस्तु, कल्याणमस्तु, है ना, तो जुग जुग जियो, है ना, सौ साल के ऊपर जियो, भले चाहे घिट घिट के जियो लेकिन जियो। तो कहने का मतलब ये जितने भी शब्द हैं ये सब आशीष प्रदान करते हैं। देखो वही लिखा है, भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे, दे दे भैया लंबी उम्र। अरे भगवान तुम्हें नौकरी दे, क्या दे, ये भी एक क्या है, <laughs> इच्छावाचक है ना, ये ज्यादा जरूरी है। भगवान तुम्हें नौकरी दे, लोग कह देते हैं वैसे, जो जानते हैं कि भाई साहब ये दस साल से लगा है, तो वो लोग जब किसी से आशीर्वाद लेते हैं तो अब लोग वही कहने लगे हैं कि भगवान करे जल्दी नौकरी लग जाए, है ना। तो वही चीज है। तो ये इच्छावाचक है, लोग इच्छा प्रकट करते हैं कि चलो भैया भगवान तुम्हारा कल्याण करे, भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे दे, लंबी उम्र हो दे दे यार, ऐसा ना करे, पता चला नौकरी मिली फिर टपक गए तो बात खत्म, है ना, नौकरी का भी यूज नहीं कर पाए। तो दोनों चीजें मिलें। अच्छा आगे चलें, यहां तक समझ में आ गया। संदेहवाचक में देखो नाम से स्पष्ट है, इतनी हिंदी सिंपल है, संदेह, जहां पर संदेह हो, सस्पेंस वाली बात हो, है ना, डाउट हो, डाउट क्लियर ना हो, जैसे शायद शाम को वर्षा हो जाए, अभी डाउट में है, अभी क्या है, अभी जो है ये डाउट में है, कहते हैं शायद शाम को वर्षा हो जाए, है ना, शायद हो जाए वर्षा, शायद वो हमारे पैसे दे दे, है ना, शायद कल जो हमसे पांच सौ रुपए ले गया शायद वो हमारे पैसे दे दे। <laughs> तो यहां पर क्या है, संदेह है कि अब शायद दे दे, हो सकता है दे ना दे, भाई साहब मिलेगा तो दे देगा, नहीं मिलेगा तो नहीं देगा, और काहे को वो मिलेगा, है ना। तो ये पाँच सौ रुपए का एक आ, बहुत अच्छी स्टोरी है, किसी दिन बताएंगे, ठीक, हम ही से रिलेटेड है <laughs> तो बताएंगे किसी दिन। देखो जैसे वह आ रहा हो पर हमें क्या मालूम, मतलब हमें हो सकता है क्या मालूम भाई वो आ रहा हो, लोग कह नहीं देते आ हो सकता है आ रहा होगा, हमें नहीं मालूम। तो यहां पर भी संदेह है। तो जहां पर भी बेटा संदेह, डाउट, अरे डाउट संदेह बात वही हो गई जिससे समझना चाहो, मतलब जहां पर ऐसी क्लियरिफिकेशन ना हो, क्लियर ना हो कोई चीज, वहां पर आपका क्या होता है, संदेहवाचक होता है, ठीक। जैसे हो सकता है राजेश आ जाए, हो सकता है भैया राजेश आ जाए, तो यहां पर अभी कुछ क्लियर नहीं है, इस वजह से ये सब संदेहवाचक में आ जाएंगे। अब बेटा हम लोग लास्ट सेकंड में चलते हैं, सेकंड लास्ट में देखो।
इसमें कह रहा है विस्मयवाचक। विस्मयवाचक का मतलब है जिन वाक्यों से आश्चर्य, घृणा, क्रोध, शोक, हर्ष, आश्चर्य, अरे वाह, बोले वाह, शाबाश, वाह, कितना सुंदर दृश्य है, हाय कैसे हो गया ये, है ना? उसके माता पिता दोनों ही चल बसे, अरे वाह तुमने बहुत अच्छा किया, शाबाश। तो ये सब जैसे वेल, इंग्लिश में बोल देते हैं ना वेल, ये सब हमारे क्या होते हैं? ये सब इंग्लिश वाले इंग्लिश में आ जाते हैं, बट अगर आप हिंदी में पढ़ना चाहो तो बोले शाबाश, वाह, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, ऐसे बोल देते हैं ना लोग, बहुत बढ़िया, वाह, क्या बात है, है ना? तो ये सब किसमें आ जाएँगे बेटा? विस्मयवाचक में, शाबाश। अच्छा देखो संकेतवाचक देखो, संकेतवाचक में एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया पर निर्भर हो, जहाँ पर एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया पर निर्भर हो वहाँ संकेतवाचक होता है। जैसे अगर तुम पढ़ोगे तो क्या हो जाओगे? पास हो जाओगे। अगर नहीं पढ़ोगे तो फेल हो जाओगे। संकेत दिया जा रहा है कि भैया पढ़ लोगे पास हो जाओगे, पास हो गए तो नौकरी मिल जाएगी, नहीं पढ़ गए पास हो जाओगे, पास हो जाओगे तो अच्छी तैयारी करोगे, अच्छी तैयारी करोगे तो नौकरी मिल जाएगी, नौकरी मिल जाएगी तो जो चीज़ की उम्मीद करते हो वो सब मिल जाएगा, है ना? तो कहने का मतलब ये हुआ कि जहाँ पर सिंपल सा ये समझना, एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया पर निर्भर हो वहाँ संकेतवाचक होता है। इन्हें हेतुवाचक वाक्य भी कहते हैं। इनसे कारण या शर्त का बोध होता है, है ना? अगर वो ऐसा कर लेता तो हो जाता है ना, अगर वो नीट की नीट फाइट कर लेता तो वो डॉक्टर बन जाता, लेकिन अगर वो कर लेता तो, तो कहने का मतलब एक कारण होगा, कोई शर्त दी गई होगी, ऐसे करके कोई कारण या शर्त का बोध कराया गया होगा। तो सिंपल सा समझ लोगे, एक तो आपका सकारात्मक विधानवाचक, निषेधवाचक, प्रश्नवाचक, इच्छार्थक, ये सारे जो हो गए, ठीक। तो ये सब आपके किसमें आ जाएँगे? ये सब आपके विस्मयवाचक हो गया, संदेहवाचक हो गया, है ना? तो ये बेटा सब आपके आ जाएँगे ये अर्थ के आधार पर, ठीक। तो ठीक है, अर्थ के आधार पर हो गया। पिताजी अभी आते तो आप अच्छा होता, तो लो यहाँ पर सब में क्या है आपका, आपका क्या है, जितनी भी चीजें हैं संकेत बताया जा रहा है, ठीक? अगर वर्षा अच्छी होगी तो फ़सल भी अच्छी होगी। तो ये कहने का मतलब आप आप लोग समझ लेना कि जहाँ पर कारण या कोई शर्त बताई जाए, एक क्रिया के बाद किसी दूसरी क्रिया का होना पाया जाए या एक क्रिया के उसमें जो है दूसरी क्रिया का जो है प्रभाव पड़े, निर्भर रहे, एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया पर निर्भर हो, वो सब हमारा क्या कहलाता है? संकेतवाचक में आ जाते हैं, ठीक? आप देखो रचना के आधार पर वाक्य के भेद पढ़ लेते हैं। रचना मतलब समझ गए ना? रचना मतलब बनावट, कंस्ट्रक्शन, है ना? रचना, बनावट के आधार पर। बनावट के आधार पर क्या हो जाएगा? तो देखो, बनावट के आधार पर तीन प्रकार के भेद हैं। पूछा इससे ज़्यादा जाता है क्वेश्चन। कैसे? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य। सरल वाक्य आपका वैसे ही मान लो, जैसे जिसमें एक कर्ता होगा उसकी एक क्रिया हो रही होगी बस, बाकी कोई झंझट नहीं। तो देखो, रचना के आधार पर, किसके आधार पर? रचना के आधार पर वाक्य के भेद। तो रचना के आधार पर निम्नलिखित तीन भेद हैं। एक तो सरल वाक्य, जिन वाक्यों में केवल एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय होता है, मतलब कहने का एक ही कर्ता और एक ही विधेय हो, उन्हें सरल वाक्य या साधारण वाक्य कहते हैं। ठीक, इन वाक्यों में एक ही क्रिया होती है। जैसे शिल्पा पढ़ती है, शिल्पा क्या करती है? पढ़ती है। तो अब देखो, ब्लर दिख रहा होगा लेकिन क्लियर है थोड़ा बहुत, हाँ क्लियर है। ठीक, देखो ठीक है, वो पीडीएफ ही ऐसी है बेटा। तो होगा क्या कि शिल्पा पढ़ती है, अच्छी बात है। तो यहाँ पर देखो शिल्पा हमारा करता है, शिल्पा क्या है? करता है, ये क्रिया है, है ना, यही क्रिया अब इसमें विधेय में आ जाएगी। एक ही क्रिया है तो एक ही करता, एक ही क्रिया, तो ये सब हमारे किसमें आ जाएँगे बेटा? सरल वाक्य में। सरल को आप साधारण बोल सकते हो, simple, simple sentence, simple sentence, जिससे समझ पाओ। ठीक, इसके बाद हम लोग चलते हैं, सरल के बाद हमने क्या बताए थे आपको? संयुक्त। ठीक, तो संयुक्त में देख लो, संयुक्त में आ जाएँगे आपके जिन वाक्यों में दो से अधिक सरल वाक्य, जिन वाक्यों में क्या हो, जो यही दोनों सरल वाक्य है ना, तो दो या दो से अधिक सरल वाक्यों को कंबाइन करके, ज्वाइन करके लिख दिया जाए, वो आपके संयुक्त वाक्य होते हैं। जैसे आपने इंग्लिश में पढ़े कंपाउंड, तो कंपाउंड सेंटेंस में उनके कुछ कंजंक्शन होते हैं, वैसे ही कंजंक्शन यहाँ पर भी हैं। उन कंजंक्शन का संयोजक चिन्हों का जब हम प्रयोग कर देते हैं, उन संयोजक चिन्हों के द्वारा दोनों को ऐड कर दिया जाता है, जोड़ दिया जाता है। तो दोनों वाक्यों को संयोजक चिन्हों के द्वारा, दोनों कैसे वाक्यों को? दो सरल वाक्यों को, ठीक, दो सरल वाक्यों को कंजंक्शन के सहित मतलब संयोजक चिन्हों के साथ जब हम ऐड कर देते हैं तो वो हमारा एक नया सेंटेंस बनता है और उसी को हम संयुक्त वाक्य कहते हैं। देखो, जिन वाक्यों में दो से या दो से अधिक सरल वाक्य समुच्चय बोधक, वही चीज़ बताई गई, समुच्चय बोधक अव्ययों, है ना, और तथा एवं पर परंतु आदि से जुड़े हों, उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। देखो, जैसे जैसे बेटा देख लो, वह सुबह गया और शाम को लौट आया तो यहाँ पर कंजंक्शन क्या यूज़ कर दिया गया? और प्री बोलो पर सत्य नहीं, पर जोड़ दिया गया, परिश्रम तो बहुत किया, किंतु किंतु हो गया, है ना, किंतु लग गया। देखो प्रमुख योजक शब्द देख लो, और या तथा एवं पर परंतु किंतु, लेकिन किंतु परंतु, है ना, ऐसे याद रखना, लेकिन लेकिन किंतु परंतु, है ना, तो ऐसे समझ लेना, लेकिन किंतु परंतु बंधु, ऐसे देखो, लेकिन किंतु परंतु, अगर मगर लेकिन बगर, है ना, मगर बल्कि लेकिन और या तथा एवं, तो ये जितने भी योजक चिन्ह हैं इनसे बेटा आपका जो भी शब्द जुड़ा हो, सॉरी जो भी वाक्य जुड़े हों वो आपके सब क्या कहलाएँगे, संयुक्त वाक्य कहलाएँगे। अब तो अंतर मतलब क्लियर हो गया ना, योजक चिन्हों के साथ जो जुड़े होंगे दो सरल वाक्य वो हमारे क्या कहलाएँगे, संयुक्त वाक्य कहला देंगे। अब समझ लेते हैं मिश्रित में, मिश्रित वाक्य, मिश्रित वाक्य या मिश्र वाक्य, ठीक, मिश्रित वाक्य या मिश्र वाक्य। हाँ देखो लिखा है, जिन वाक्यों में एक या एक मुख्य या प्रधान वाक्य हो, जिनमें देखो हाँ संयुक्त वाक्य में एक चीज और है कि दो अलग अलग सरल वाक्य होते थे, दोनों अपना अपना अर्थ लिए रहते थे। इनमें क्या होगा, इनमें एक प्रमुख वाक्य होगा, समझना, इसमें एक प्रमुख वाक्य होगा और दूसरा कैसा होगा, आश्रित वाक्य होगा, आश्रित उपवाक्य होगा, मतलब वो उस पर डिपेंड होगा, किस पर, प्रमुख वाक्य पर। किस पर डिपेंड होगा, प्रमुख वाक्य पर। एक मुख्य वाक्य होगा, अन्य आश्रित वाक्य होंगे, वो अन्य आश्रित वाक्य किस पर डिपेंड होंगे, प्रमुख वाक्य पर, मुख्य पे, प्रधान वाक्य पे, ठीक। वही चीज लिखी है, जिन वाक्यों में एक मुख्य या प्रधान वाक्य हो और एक या एकाधिक आश्रित उपवाक्य हो, उन्हें मिश्रित वाक्य कहते हैं। जैसे देखो, ज्यों ही उसने दवा पी वह सो गया, है ना। अब देखो उसने दवा पी, अब जैसे यहां पर वह सो गया, ये तो अपने आप में पूर्ण है, है ना। अब आश्रित कैसे हो जाएगा, जैसे ज्यों ही उसने दवा पी, अब क्या भैया, जैसे ही उसने दवा पी तो क्या, वह सो गया, है ना। तो वह सो गया जैसे ही उसने दवा पी, मतलब एक दूसरे पे डिपेंड है। यदि परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे। अब कोई केवल कह दे यदि परिश्रम करोगे तो अब क्या है, इसके लिए एक चाहिए ना, उत्तीर्ण हो जाओगे, है ना। तो मतलब आश्रित है, परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे। तो यहां पर ऐसे समझ लो कि अगर आप इसको आधे को पढ़ो तो आप अर्थ नहीं निकाल पाओगे, उत्तीर्ण हो जाओगे।
वहाँ पर क्या था, दो सरल वाक्य जुड़े होते थे तो दोनों अलग अलग अर्थ देते थे। अब यहाँ उत्तीर्ण हो जाओगे तो लोग कहेंगे भैया कैसे, कब, कहाँ, तब कोई कहेगा कि यदि परिश्रम करोगे तो, है ना। तो ये डिपेंड हो गया कि नहीं हो गया वाक्य? ये वाक्य डिपेंड हो गया ना, आश्रित उपवाक्य हुआ, पर हो जाओगे, सफल हो जाओगे कब, जब परिश्रम करोगे तब। तो कहने का मतलब ये आपके डिपेंड डिपेंडेंट हैं, तो ये आपके हो गए मिश्रित, ऐसे समझ लेना। अब देखो जो मिश्रित हैं, जो आश्रित वाले हैं, मिश्रित समझ गए ना। तो अब जो आश्रित उपवाक्य हैं वो बेटा तीन प्रकार के होते हैं, ये देख लो, अच्छा बताया गया। आश्रित उपवाक्य तीन प्रकार के होते हैं, एक संज्ञा उपवाक्य, एक विशेषण उपवाक्य और एक क्रिया विशेषण। संज्ञा मतलब जो नाउन से रिलेटेड हो, विशेषण मतलब जो एडजेक्टिव से रिलेटेड हो, और क्रिया विशेषण मतलब जो एडवर्ब से रिलेटेड हो। ठीक, देखो संज्ञा उपवाक्य में क्या होता है, जो आश्रित उपवाक्य प्रधान वाक्य की क्रिया के क्रिया के कर्ता कर्म अथवा पूरक के रूप में प्रयुक्त हो उन्हें संज्ञा उपवाक्य कहते हैं। ये की से प्रारंभ होते हैं। ठीक, तो सिंपल सा ये याद रखो, ये किससे प्रारंभ होते हैं, की से। कहां से, की से। और किस पे डिपेंड रहते हैं, प्रधान वाक्य की क्रिया के कर्ता या कर्म। ठीक, प्रधान वाक्य की कर्ता के क्रिया के कर्ता या कर्म पर डिपेंड रहते हैं। जैसे देखो, जैसे देखो ये, मैं जानता हूं कि मोहन बहुत ईमानदार है। मैं जानता हूं कि मोहन बहुत ईमानदार है, है ना। तो मोहन बहुत ईमानदार है, मैं जानता हूं। तो यहां पर देखो मोहन बहुत ईमानदार है। अब मोहन बहुत ईमानदार है कैसे, मैं जानता हूं। तो मैं जानता हूं कि मोहन बहुत ईमानदार है, तो ये संज्ञा आश्रित वाक्य हो गया। ठीक, मोहन बहुत ईमानदार है, संज्ञा आश्रित उपवाक्य हो गया। कैसे, मैं जानता हूं, है ना, और कोई नहीं जानता, मैं जानता हूं कि मोहन कैसा है, ईमानदार है। उसका विचार है कि कृष्ण सच्चा आदमी है, तो की से प्रारंभ होते हैं आपके उपवाक्य। ठीक, पूनम ने कहा कि उसका भाई पटना गया है, तो यहाँ की से स्टार्ट जो भी होंगे वो सर्वनाम संज्ञा आश्रित उपवाक्य होंगे। ठीक, संज्ञा आश्रित क्या होंगे, वो उपवाक्य होंगे। आगे देखते हैं हम लोग विशेषण उपवाक्य। जब कोई आश्रित उपवाक्य प्रधान वाक्य की संज्ञा पद की विशेषता बताएं उन्हें विशेषण उपवाक्य कहते हैं। ठीक, जैसे देखो, जब कोई आश्रित उपवाक्य प्रधान वाक्य की संज्ञा पद की विशेषता बताते हैं, संज्ञा पद की विशेषता बताएं, जैसे मैंने एक व्यक्ति को देखा, संज्ञा यहां पर क्या है, व्यक्ति है, एक व्यक्ति है उसको देखा, जो कैसा था, बहुत मोटा था। तो देखो जो बहुत मोटा था, कौन? व्यक्ति। वो जो कौन है? जो ये हैं। जो जो कौन से भाई साहब हैं? जो जो है है ना? जो ये है तो इस व्यक्ति की विशेषता बताई जा रही है। इस वजह से जो विशेषता बताएँ, वो क्या हो जाते हैं? विशेषण आश्रित उपवाक्य हो जाते हैं। यहाँ तक समझ में आया? वे फल कहाँ हैं जिनको आप लाए थे? जो, जिनको, है ना? ये सब किसमें आ जाएँगे आपके? तो जो वाक्यों में मोटे अक्षरों वाले अंश विशेषण उपवाक्य हैं, विशेषण उपवाक्य जो, जब, जिसको, जिसने, जिनको आदि से होता है। तो विशेषण उपवाक्य का जब प्रारंभ होता है, ये समझ लो उसका किससे हो रहा था संज्ञा वाले का? हाँ संज्ञा वाले का किससे हो रहा था? की से। ठीक? और इसका किससे हो रहा है? इसका देखो, इसका हो रहा है जो, जब, जिसको, जिसने, जिनको आदि से। ठीक, अब देख लो एक बचा क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण, जो आश्रित उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की क्रिया की विशेषता बताएँ। किसकी विशेषता बताएँ? क्रिया की। तो उसे हम क्रियाश्रित, क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। इनका प्रारंभ देखो कहाँ से होगा तो बहुत सिंपल सा है। इनका प्रारंभ आपका यहाँ से होगा। इनका प्रारंभ कहाँ से होगा? तो बस ये कंजंक्शन आपको याद रखने हैं। ताकि, क्योंकि, यदि तो, जो सो, जब तब, जहाँ वहाँ इत्यादि से प्रारंभ होता है। एक काम कर लेना आप लोग, अगर आप लोगों को बहुत जल्दी से क्विक पहचानना है तो पीडीएफ देखना, संयुक्त के जो कंजंक्शन लिखे हैं वो एक जगह लिख लेना, ऐसे बनाना। देखो ऐसे बना लेना, ठीक। ठीक, मिश्रित में तीन बताए थे हमने, संज्ञा आश्रित, इसके बाद विशेषण आश्रित उपवाक्य, संज्ञा आश्रित उपवाक्य, क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य। समझ रहे हो ना कहने का मतलब? देखो संयुक्त के लिख लेना और या, है ना, जितने भी थे, तथा, लेकिन, किंतु, अब ये लिखना कम से कम इतना तो होमवर्क कर ही सकते हो, है ना? लेकिन किंतु परंतु ये सब करना, तो ये जिनसे कंजंक्शन से स्टार्ट होंगे ये सब आपके किसमें आ जाएँगे? संयुक्त में। सरल में आपको पता है एक कर्ता होगा, एक क्रिया होगी, एक ही उसका कर, विधेय होगा, है ना? एक ही कर्ता एक, तो ये तो ऐसे हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो, जो इसके जहाँ से प्रश्न स्टार्ट होते हैं वाक्य, जैसे की से होता है, है ना? ये होता है जो, जिनको, जिससे, वो वाले फल लेके आओ जिनको हम कल लेके आए थे, तो जिनको से स्टार्ट हो रहा है, सीधा सा सिंपल, जिनको देखो, जिनको तिनको मार दो मिश्रित पे, है ना? ज्यादा पल्ले की उसमें जरूरत ही नहीं है ज्यादा समझने की। जिनको देखा हमने, जो देखा, जो तब जब, ऐसे तब जब, ये सब इसमें आ जाएँगे, है ना, क्रिया विशेषण में। तो ये हम बताना चाहते थे कि ऐसे एक ग्राफ बना लो, इसमें संयुक्त के लिख लो, मिश्रित के लिख लो। पीडीएफ में बताया गया है, बाकी एक बार और दिखाई देते हैं आप लोगों को, ठीक। तो यहां से हम लोग कर लेंगे। अच्छा हाँ देखो फिर से खोल लेते हैं, ठीक। तो देखो जहां यदि तो, जहां पर ये सब दिए गए हों, कौन, यदि तो, जो, तो, तब जब, जब तब, जहां, वहां, तो बेटा यहां ये जितने भी हैं ये सब एक जगह लिख लो कि आपका इसमें की लिख लो संज्ञा वाला से, तो की आ जाए। इसके बाद इसके पहले जैसे जो, जिसने, जिसको, ये आ जाए, तो ये सब आपके मिश्रित में आ जाएंगे, सबके कंजंक्शन अलग अलग हो गए, है ना। तो बस यहां से हम लोगों की आज की क्लास भी खत्म हो जाएगी। कुछ एग्जाम्पल बचे हैं वो तो देख लेते हैं। देखो जैसे लिखा हुआ है, जब वर्षा हो रही थी तब मैं कमरे में था। देखो ज्यादा सम, केवल आपने वाक्य पढ़ा, जब वर्षा हो रही थी, जब तब क्या मिला, जब तब। जब तब सीधा आपका दिमाग जाएगा कि जब तब हमने क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य में देखा था और ये हमारा मिश्रित उपवाक्य के अंतर्गत आता था। सीधा ऑप्शन में मार दो मिश्रित। दूसरा जब तक क्वेश्चन पढ़े तब तक तुम आंसर करके गोला भर दो, है ना, है ना। तो ये कर सकते हो, ठीक। जहां जहां वे गए वहां वहां उनका स्वागत हुआ। तो देखो जहां वहां, तो भैया जहां जहां वो गए वहां वहां उनका स्वागत हुआ। तो यहां जहां दिख गया वहां दिख गया, सीधा लगा दो मिश्रित।
समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? कितना सिंपल इसमें चीज़ें बता दी गई। मैं वैसे ही जाता हूँ जैसे मैं वैसे जैसे, तो यहाँ जैसे वैसे, ऐसे वैसे। मैंने, यदि मैंने परिश्रम किया होता तो अवश्य सफल हो जाता। तो देखो यदि तो, यदि तो साथ में नहीं आएंगे लेकिन थोड़ा गैप देके, जैसे यदि मैंने पढ़ा होता तो पास हो गया होता, यदि मैं खेला होता तो जीत जाता, यदि मैं कुछ भी बता सकते हो, यदि मैं वहाँ अप्लाई करता तो सिलेक्ट हो जाता, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ बेटा, जब ये कंजंक्शन देख लो एक बार, अब कंजंक्शन तो तुम लोगों को समझने पड़ेंगे, याद करने पड़ेंगे, है ना। कंजंक्शन हमें याद करने को बता दो तो कल हम सुना दें, लेकिन अगर हम ही को पेपर देना हो तो बात अलग की है। पेपर आप लोगों को देना है, आप लोग इस पर मेहनत करिए। सरल वाक्य में तो कोई कंजंक्शन नहीं है, एक क्रिया होगी, उसी का एक विधेय होगा, ठीक, एक कर्ता होगा, एक ही विधेय होगा। संयुक्त में क्या होगा, दो सरल वाक्यों को जोड़ दिया जाएगा, उसके कुछ कंजंक्शन है, उसके कुछ संयोजक चिन्ह है, उनको लिख लो। इसके बाद मिश्रित वाले में आपके ये सब बता दिए गए। ज्यादा हो तो आराम से इस पीडीएफ को इस वीडियो में स्क्रॉल करके देख लो, हम लास्ट में एक बार फिर से चलाए दे रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पर क्या होगा, दोनों के चिन्ह देख लो, यहाँ देखो, इसके लिख लो यहाँ से, ठीक, वीडियो को पुश कर देना, हो जाएगा। इसके बाद फिर देखो आपके लिख लो इस वाले से, संज्ञा उपवाक्य की से प्रारंभ होता है, विशेषण वाला आपका कहाँ से, जो जब जिसको जिसने जिनको, यहाँ से स्टार्ट होता है, ये लिख लो, है ना। कहीं सर्च करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। बाकी AD SMART CLASSES आप उसमें जाइएगा और टेलीग्राम में, उसमें भी हो जाएगा। इसके बाद संयुक्त वाक्य वाले देख लो, संयुक्त वाक्य वाले सब एक जगह यहीं पर लिखे हैं, और तथा एवं पर परंतु, ये देखो, बल्कि लेकिन इसलिए, ठीक, ये ये आपके संयुक्त के, संयुक्त के तो एक ही जगह मिल गए। एक काम करो ना, और सिंपल तरीका बताएं, सरल वाक्य में तो कोई भी कंजंक्शन नहीं है ना, केवल संयुक्त वाक्य के कंजंक्शन याद कर लो, समझ रहे हो, संयुक्त के कंजंक्शन याद रहेंगे, अगर वो मैच नहीं कर रहा है तो मिश्रित होगा, सिंपल सा फंडा। एक के याद कर लो तो दूसरा वाला होगा फिर, भाई यही तो होता है। इसी दो चीजों को याद करने के लिए एक को कंफर्म कर लो तो बाकी तो जो बताओ बचा वो दूसरा ही होगा। तो या तो केवल इनको पढ़ लो, अगर ये मिल जाए तो ये संयुक्त हो जाएंगे, बाकी जो बचा वो क्या हो जाएगा, वो आपका मिश्रित हो जाएगा, सिंपल सी चीज, ठीक। तो हाँ, अब हम आप लोगों को एक अपडेट वही थोड़ा बता दें कि क्या अब बचा है, क्या आप लोगों को बताएं, ठीक। तो यहाँ बेटा एक काम करेंगे हम लोग, इसको कर देते हैं बंद, ठीक, इसको क्या कर देते हैं, बंद कर देते हैं। चलो भैया जाओ आप अपने रास्ते। देखो अब हम लोगों का पास बचा है मुहावरे एवं लोकोक्तियां, ठीक। मुहावरा बेटा उर्दू शब्द है, ठीक। अच्छा, मुहावरे लोकोक्तियां बची, रस, छंद, अलंकार, ठीक। तो ये आप लोगों को हम कराएंगे, नेक्स्ट क्लास में करवाएंगे। मुहावरे लोकोक्तियां करा देंगे, वाक्य शुद्धि वगैरह देख लेंगे। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तो देखो आप लोग पढ़ना, अनेक शब्दों में एक शब्द कोई समझाने वाली चीज नहीं है, जो जिसकी मीनिंग ना आए वो जरूर समझ सकते हो। और वाक्य ये सब हमने बता दिए, ठीक। तो अब ये कुछ चीजें बची हैं, ये आप लोगों को जल्द से हम लोग कवर करा देंगे, ठीक है। और क्लास में बेटा बने ले, बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप लोग इसको शेयर करिए चैनल को, ठीक, लोगों तक पहुंचाइए। बस सिर्फ एक रिक्वेस्ट है, लोगों तक आप हम लोगों की आवाज़ को पहुंचाइए, ठीक। आप लोग जिससे जुड़े हो उसकी आवाज़ पहुंचाओ, जिसको ज़रूरत हो उस तक पहुंचाओ, ठीक। चलो मिलते हैं फिर हम लोग कल, ठीक, धन्यवाद।